Hi everyone hi everyone स्वागत आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे कि CRSU में जो बच्चे ऑनलाइन एग्ज़ाम देंगे तो वो अपने answer sheet को कैसे अपलोड कर सकते हैं, ठीक है? कैसे वो अपने answer sheet को अपलोड करेंगे और ऑनलाइन पेपर देते है अपना आंसर लिखना है और पेजेस को आपको फ़ोटो कैप्चर करके वो अपलोड करनी है। मतलब पीडीएफ फाइल नहीं बनानी है, ये सिरदर्दी नहीं है। जैसे ही आपका पेपर ख़त्म हो जाएगा, आपको क्या करना है, अपने फ़ोटोज़ लेने हैं अपने answer sheet के, then वो अपलोड कर देनी है, ठीक है। चलिए यहाँ पर हम देखेंगे कि ऑनलाइन एग्ज़ाम आप जब दोगे तो क्या क्या इंस्ट्रक्शंस आपको देखनी है, क्या किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर मैंने पहले ही आपको बताया कि आपको क्या करना है, पीडीएफ फाइल अपलोड नहीं करनी है, आपको आपके answer sheet को अपलोड करना है। तो यहाँ पर जो देख रहे हो आप एग्ज़ामिनेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। एग्ज़ामिनेशन पर जब आप क्लिक करोगे तो ये पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है। यहाँ पर अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो एप्लीकेंट लॉगिन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। आप जो ये इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर गिवन है आप इनको इंग्लिश में पढ़ सकते हो, जिसको पढ़ना है हिंदी में पढ़ना चाहो तो यहाँ पर आप इसको हिंदी में भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर ये इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि answer sheet को आप को अपलोड करने के लिए कितना टाइम दिया गया है, वन आवर्स आपको दिया गया, एक घंटा आपको दिया गया है, सिक्सटी मिनट, ठीक है। और यहाँ पर जो डेट शीट की जो गाइडलाइंस दी गई थी वो आपको फॉलो करनी है। और यहाँ पर सेकंड, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन के लिए साइट का जो लिंक है वो ओपन हो चुका है सत्ताईस तारीख से, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आप कैसे करोगे, न्यू रजिस्ट्रेशन पर जब आप क्लिक करोगे यहाँ पर तो ये सारी चीज़ें आपको फिल करनी है। जैसे यहाँ पर एग्जामिनेशन आपको फिल करना है, B.Ed 1st year है, सेकेंड ईयर है, तो ये आपको इस तरीके से फिल करना है। जब आप B.Ed 1st year second year fill कर दोगे तो नीचे आप देख रहे होगे ये नीचे आपके कोर्स आ जाएंगे, ये सब कोर्स आपके आ जाएंगे, ये सब आपको सिलेक्ट करने हैं इस तरीके से, ठीक है। जो भी आपने सिलेक्ट करना है वो कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करना है, ये कंपलसरी है। ईमेल आईडी आपको यहाँ पर डालनी है, मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद जो आपका रोल नंबर है सेकेंड ईयर का वो यहाँ पर डालना है। उसके बाद ये जो कैप्चा है, ये जो कैप्चा है ये यहाँ पर फिल करोगे तो उसके बाद आप इसको नेक्स्ट पर क्लिक करोगे, क्योंकि यहाँ पर आपको पेपर भी सिलेक्ट करने हैं, ठीक है। ये पेपर सिलेक्ट करोगे तो जो डिक्लेरेशन है इसको आपको क्लिक करना है और उसके बाद आप रजिस्टर कर दोगे। लेकिन यहाँ पर अभी तक एडमिट कार्ड आए नहीं हैं तो काफ़ी इशू हो रहा है स्टूडेंट्स को ये सब करने में। तो ऑनलाइन का रजिस्ट्रेशन आप यहाँ से करोगे, जिसको ऑनलाइन एग्ज़ाम देना है वो यहाँ से अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे कि हमें अपना एग्ज़ाम ऑनलाइन देना है। अगर किसी को ऑनलाइन नहीं देना है, ऑफलाइन देना है, तो ये सब करने की ज़रूरत नहीं है।
और जो इंस्ट्रक्शंस हैं यहाँ पर आप पढ़ भी सकते हो अपने इंस्ट्रक्शंस को, ठीक है। यहाँ पर बताया गया है कि जो आपका एग्ज़ाम होगा वो आपकी वेबसाइट पर इसकी जानकारी आपको दी जाएगी और जो आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे, जैसे जो भी आपकी आईडी है वो आपको दिखानी ज़रूरी है। पैन कार्ड हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस, वोटिंग आईडी, ये इस तरीके से आपके हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो भी आपको क्या करना है, तीस मिनट पहले अपने एग्ज़ाम से पहले आपको लॉगिन करनी है अपनी आईडी को। और यहाँ पर ये कुछ सब्जेक्टिव टाइप आपके एग्ज़ाम होंगे और जो बच्चे ऑनलाइन देंगे वो ये मानिए कि वो घर पर बैठ कर देंगे और जो ऑफलाइन देंगे वो अपने बेंच वगैरह पर बैठ कर देंगे। ये है कुछ इंस्ट्रक्शंस। और आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, देखिए आपके जो फ़ोटोग्राफ होंगे वो गुड क्वालिटी के होने चाहिए, अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए जो आप अपनी आंसर शीट को अपलोड करोगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि आपका जो लैपटॉप होगा या फिर जो डेस्कटॉप होगा जहाँ पर आप जिस पर आप एग्ज़ाम दोगे दोगे वो आपका फुली चार्ज्ड होना चाहिए, ठीक है। अगर बिजली या फिर इंटरनेट का कनेक्शन इशू होता है तो उसके लिए आप ज़िम्मेदार होगे, ये पहले ही बताया गया है। तो ये चेक कर ले कि सब अच्छी तरीके से काम कर रहे हों, ठीक है। और आप पर क्या होगा, ऑनलाइन निगरानी रखी जाएगी, रिकॉर्डिंग आपकी होगी ऑनलाइन, एग्जामिनर आपको देखेंगे आप कोई चीटिंग तो नहीं कर रहे हो, ये वेबकैम से, ठीक है। और आपका स्पीकर जो है वो ऑन रहना चाहिए और आपका जो फ़ोन है वो साइलेंट होना चाहिए, जो एसएमएस की जो नोटिफिकेशंस हैं व्हाट्सअप की हैं, इस तरीके से वो साइलेंट रहना चाहिए, ठीक है। और आपको क्या नहीं करना है यहाँ पर, आपकी जो स्क्रीन है एग्ज़ाम जब आप दे रहे हो तो वहाँ से आपको उठकर नहीं जाना है और आपको अपने कैमरे को कवर नहीं करना है, ठीक है। आपको एक से अधिक डिवाइस पर लॉगिन नहीं करना है अपनी आईडी को। उसके बाद आ, जैसे हेडफोन्स वगैरह है इसका आप यूज़ नहीं करोगे, ठीक है। उसके बाद जब आप एग्ज़ाम देते टाइम आपको क्या करना है, दूसरे किसी भी अन्य डिवाइस में अपने अपनी लॉगिन आईडी नहीं करनी है, ठीक है। लॉगिन नहीं करनी है अपनी आईडी जब आप एग्ज़ाम दोगे। उसके बाद है किसी भी शीट पर आपको क्या करना है, नंबर शो नहीं करना है, ठीक है। नंबर शो नहीं करना है कैंडिडेट को किसी को भी। तो इन बातों का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। और जो इंस्ट्रक्शंस थी वो आपने देख ही ली थी, क्या क्या इंस्ट्रक्शंस थी आपकी, हमने पहले ही जब डेट शीट आपकी आई थी तब डिस्कस कर ली थी ये। तो यहाँ पर फॉर्मेट क्या होगा आपके पेजेस का जो आपको अटैच करनी है, ये है आपकी शीट, आंसर शीट, ये आपको निकलवानी है। यहाँ पर आपकी पेपर आईडी होगी, यहाँ पर आपको पेपर आईडी लिखनी है, यहाँ पर डेट मेंशन करनी है। उसके बाद आप यहाँ पर पेजेस लिखोगे अपने, कितने नंबर पेजेस हैं, वन टू थ्री, कौन कौन सा पेजेस आप कर रहे हो।
इस तरीके से, ठीक है। तो ये आपको answer sheet निकलवानी है, फोर्टी answer sheet आपको निकलवानी है, जितनी भी, जितने भी आपके पेजेस होंगे उस तरीके से आपको अपनी answer sheet निकलवानी है, क्योंकि आपके सात पेपर हैं तो उसी हिसाब से आप एक बार ही अपनी answer sheet को निकलवा लें। और यही आपको अपलोड करनी है। जैसे आप लिखोगे यहाँ पर आपने लिखना स्टार्ट कर दिया अपने क्वेश्चंस को के आंसर्स को, तो आपको इसकी पीडीएफ नहीं बनानी है, ये मैंने अभी आपको बताया है। आपको इसका फ़ोटो क्लिक करना है, फ़ोटो क्लियर होना चाहिए, उसके बाद ही आप इसको अपलोड करोगे, ठीक है। और वहीं अपलोड करना है जहाँ पर आपको मिला है, ठीक है। तो यही इंस्ट्रक्शंस थी जो कि आपको बतानी थी। यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन न्यू रजिस्ट्रेशन पर आप जब क्लिक करोगे तो ऑनलाइन के लिए आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर एडमिट कार्ड नहीं आए हैं, मैं भी ट्राई कर रही थी कल तो नहीं हो पा रहा था रजिस्ट्रेशन, क्योंकि अभी एडमिट कार्ड आई नहीं है आपके। तो किसी भी तरीके से अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हो, यहाँ पर पूछ सकते हो। आपको जो भी प्रॉब्लम आ रही है, जो टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही है, तो यहाँ पर आप कॉल करके मंडे टू सैटरडे टाइम यहाँ पर दिया गया है नाइन टू सिक्स, तो यहाँ पर कॉल करके आप पूछ सकते हो, ठीक है। तो चलिए आज के लिए तो बस इतना ही, और वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उसके बाद उसके बाद अगर आपको कुछ पूछना है तो उसके रिगार्डिंग भी आप पूछ सकते हो, कमेंट कर सकते हो। और answer sheet को आपको डाउन डाउनलोड करके उन answer sheet को अपना निकलवा लेना है एग्ज़ाम से पहले ही, सारी तैयारी आपको करनी है। जो इन ऑनलाइन एग्ज़ाम दे रहे हैं सिर्फ उन्हीं को निकलवानी है, ठीक है। जो ऑफलाइन देंगे उनको नहीं निकलवानी है। तो चलिए आज के लिए सब बस इतना ही, मिलता है फिर नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। और अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी आप अच्छी रखिएगा। Best of luck for your exams, thank you.